Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Resolution of vectors. जो vectors हमारा चल रहा था उसी के अंदर का टॉपिक है। तो क्या होता है Resolution of vectors, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, टॉपिक था वेक्टर और इसमें है आज का topic resolution, resolution of vectors, और इसमें हम पढ़ेंगे टू डी। क्या पढ़ेंगे? टू डी, यानी कि two dimensional. दो टाइप का है, टू डी एंड थ्री डी। तो टू डी और थ्री डी दोनों ही हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो Resolution of vector क्या होता है, देखिए मान लो कि हमें एक प्लेन दे रखा है एक्स वाई। क्या दे रखा है? एक्स वाई, क्योंकि टू डी की हम बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? टू डी की। यहाँ पर ये इसका ओरिजिन हमने मान लिया, ये जो है वो ओरिजिन हमने मान लिया। अब देखिए यहाँ पर एक वेक्टर हमें दिया हुआ है, ये वेक्टर ए है जो एक्स एक्सिस के साथ में एंगल बना रहा है, कितना? थीटा एंगल बना रहा है। तो इस वेक्टर ए को हमें आई कैप और जे कैप की फॉर्म में लिखना होता है। क्या करना होता है? आई कैप और जे कैप की फॉर्म में, यानी कि इसके कंपोनेंट हमें बताने हैं। किसके? वेक्टर ए के कंपोनेंट हमें बताने हैं। तो उसी को हम क्या कहते हैं? Resolution of vectors. यानी कि कंपोनेंट के अंदर यदि हम इसको डिवाइड कर दें कि एक्स एक्सिस में कितना होगा, वाई एक्सिस में कितना होगा, तो उसी को हम रेजोल्यूशन कहते हैं। फैक्टर में आई कैप और जे कैप की फॉर्म में भी हम इसको लिख सकते हैं। यदि हमें जैसे लास्ट लेक्चर किया था उसमें कुछ प्रॉब्लम बताई थी कि उसको यदि हम समझ लेंगे तो ये हमें क्लियर हो जाएगा, बाकी सिंपल है, ऐसा कुछ भी नहीं। तो हम एक्स एक्सिस है तो एक्स एक्सिस में यूनिट वेक्टर हम क्या लेते हैं? आई कैप। तो एक्स एक्सिस में हमने यूनिट वेक्टर ले लिया आई कैप और वाई एक्सिस में हमने यूनिट वेक्टर ले लिया जे कैप। यहाँ तक हमारा पड़ा हुआ है कि एक्स एक्सिस में, एक्स एक्सिस जो डायरेक्शन है उसमें हम यूनिट वेक्टर आई कैप लेते हैं, वाई एक्सिस में जे कैप लेते हैं। ये वेक्टर ए दिया हुआ है, तो हम इसको क्या करें, तो हम मान लेते हैं कि एक्स एक्सिस में इसका जो फैक्टर है या कंपोनेंट है वो है ए एक्स, वो कितना है? ए एक्स। ये एक्स को रिप्रेजेंट करना है। ऐसे वाई में हम मान लें ए वाई, क्या मान लें? ए वाई, कि इसके दो कंपोनेंट हैं वेक्टर ए के, एक तो एक्स डायरेक्शन में और एक वाई डायरेक्शन में। यहाँ पर जो मैन है ये, ये जो वेक्टर ए है वो एक्स में भी है और वाई में भी, तो इसका रिजल्टेंट इधर आ रहा है। ये रिजल्टेंट हम कह सकते हैं इसका, इसका जो वेक्टर उसका रिजल्टेंट ये हम कह सकते हैं, जैसे पोजीशन वेक्टर हम पढ़ते थे। ये एक्स एक्सिस के साथ में एंगल बना रहे हैं तो इसकी डायरेक्शन एक्स डायरेक्शन में कितनी है, वाई डायरेक्शन में कितना होगा, इसकी वैल्यू जो है वेक्टर ए की, कहने का मतलब कि एक्स डायरेक्शन में कितनी वैल्यू है, वाई में कितनी है। रिजल्टेंट तो ये हो गया।
हमें एक्स और वाई में निकालना। तो एक्स में हमने मान लिया ए एक्स, वाई में मान लिया ए वाई। तो हम क्या करें कि एक परपेंडिकुलर डाल देते हैं इससे। क्या डाल देते हैं? एक परपेंडिकुलर। इसको नाम दे दिया हमने एम, और एक परपेंडिकुलर ये हो सकता है, ऐसे भी तो हो सकता है वाई एक्सिस से हम क्या डाल दें, एक परपेंडिकुलर और डाल दें। ये पॉइंट हम ले लें पी और ये हमने परपेंडिकुलर डाल दिया एन। तो एक तो एक्स एक्सिस के ऊपर परपेंडिकुलर डाला हमने, क्या पी एम हो गया, एक वाई एक्सिस पर पी एन हो गया। एक्स एक्सिस में इसका कंपोनेंट ए एक्स मान लिया, वाई एक्सिस में ए वाई। तो इसको कंपोनेंट की फॉर्म में कैसे लिखा जा सकता है? वेक्टर ए को ऐसा लिखा जा सकता है A X I cap plus A Y J cap. ये कौन सी डायरेक्शन में आ गया? ये एक्स एक्सिस में, ये वाई एक्सिस में, क्योंकि वेक्टर ए है वो हमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों के बारे में बताता है। ये हमने पीछे भी पढ़ा है, बताया हुआ भी आपको। तो वहां पर वेक्टर ए जो होता है वो डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों बताता है। तो इसका एक्स डायरेक्शन में ये हो गया, वाई में ये। हमें ए एक्स और ए वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इसके लिए हमने यहाँ पर क्या कर लिया, परपेंडिकुलर डाल दिया। क्या ले लिया, परपेंडिकुलर ले लिया यहाँ पर, इधर पी एम और इधर पी एन। अब देखिए यहाँ से हमें ए एक्स और ए वाई निकालना है तो कैसे करें। तो इस जो ट्रायंगल बन रहा है, ये वाला ट्रायंगल ले लूँ मैं ओ एम पी, कौन सा ले लूँ, ओ एम पी। ये वाला ट्रायंगल यदि हम ले लें, ये वाला ट्रायंगल, तो इसमें एंगल ये थीटा हो गया, ये 90 डिग्री हो गया। तो कोस थीटा निकाल सकते हैं। किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, कोस थीटा। और कोस थीटा होता क्या है, तो कोस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, कोस थीटा का फॉर्मूला होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस यहां पर क्या माना था हमने, ए एक्स, तो क्या लिख सकता हूं, ए एक्स, और हाइपोटेनियस कितना है इसका, ए। मैग्नीट्यूड में लेना, में क्या लेना है, मैग्नीट्यूड में। ये कहा था ना, ये जो वेक्टर है ये इसका ये जो बता रहा है ये मैग्नीट्यूड को बता रहा है। हमें जो वैल्यू दी जाएगी वो मान लो कि मैग्नीट्यूड में हमें दे रखी होगी, ठीक है। तो ये मैग्नीट्यूड में हमें दिया हुआ है, तो ए एक्स हो गया बेस और ये हो गया हाइपोटेनियस, तो कितना हो गया ए एक्स अपॉन ए। तो यहां से ए एक्स कितना आ जाएगा, ए एक्स आ जाएगा ए कॉस थीटा। क्या आ जाएगा, A X equals to A cos theta. ऐसे ही हम साइन थीटा निकालना चाह रहे हैं इसी ट्राइंगल से, किससे, इस ट्राइंगल से साइन थीटा हम निकालना चाहें तो साइन थीटा क्या आएगा, साइन थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर क्या है इसमें, पी एम, तो क्या लिखा जा सकता है, पी एम, और बेस सॉरी हाइपोटेनियस क्या है, ओ पी, कितना है, ओ पी, ये लिख सकते हैं। तो यहां से साइन थीटा कितना आ जाएगा, साइन थीटा ये आ गया हमारा P M upon O P की वैल्यू हमें पता है ए के इक्वल, मैग्नीट्यूड के ए के इक्वल हो गई। लेकिन पी एम किसके इक्वल है, ये पी एम किसके इक्वल है, तो देखिए ये क्या इसके पैरेलल है, ये पी एम क्या इसके पैरेलल है, बिल्कुल पैरेलल, यानी कि पी एम को क्या लिख सकते हैं हम, ओ एन लिख सकते हैं। तो यहाँ से साइन थीटा कितना आ जाएगा हमारा, साइन थीटा आ जाएगा पी एम को क्या लिख दूं मैं, ओ एन, अपॉन में कितना आ जाएगा ए। अब ओ एन क्या लिया था हमने, ए वाई, वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या लिया था, ए वाई। तो साइन थीटा कितना आ गया, साइन थीटा आ गया हमारे पास ए वाई अपॉन ए। तो ए वाई कितना आ गया, ए वाई आ गया हमारा ए साइन थीटा, ये वैल्यू आ गई। इसको नाम इक्वेशन 1 दे दें, इसको 2 और इसको 3। तो देखिए जो एक्स एक्सिस में कंपोनेंट हमने माना था ए एक्स, उसकी वैल्यू कितनी आई हमारे पास, ए एक्स की वैल्यू आई ए कोस थीटा। और वाई एक्सिस में हमने कंपोनेंट लिया था ए वाई, जिसकी वैल्यू कितनी आई, A Y equals to A sine theta. तो कहने का मतलब ये है कि हमें जो वेक्टर दिया हुआ है ये एक्स एक्सिस में, ये वाई एक्सिस टू डी में हो गया, ये हमें ए दे रखा है, तो ये एंगल थीटा है। तो इसका यदि ए का इस डायरेक्शन में हम कंपोनेंट लेंगे जिसको ए एक्स लिखा, तो ए एक्स कितना आया हमारा, ए कोस थीटा। तो इसको क्या लिखा जा सकता है, ए कोस थीटा। और वाई डायरेक्शन में ए वाई लिया, ए वाई की वैल्यू कितनी आई, ए साइन थीटा। तो इधर कंपोनेंट आएगा, उसको क्या लिख सकते हैं हम, उसको लिख सकते हैं ए साइन थीटा। तो यही इसके क्या हो गए, जो वेक्टर है उसके कंपोनेंट हो गए ए साइन थीटा और ए कोस थीटा। बाकी और भी होते हैं, लेकिन हमें जो यूज करने हैं वो ए साइन थीटा और ए, यानी कि जब भी वेक्टर का Resolution किया जाता है, कहने का मतलब ये जब भी हम वेक्टर का Resolution करेंगे तो वेक्टर का हमें दो ही कंपोनेंट करने हैं। हमेशा हमें क्या करना पड़ेगा, दो कंपोनेंट करने पड़ेंगे, जिसमें एक कोस थीटा होगा और एक साइन थीटा यूज किया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर जो ये कंपोनेंट आया ये ए कोस थीटा और इधर क्या आ गया ए साइन थीटा। अब हम बात करते हैं कि इसका मैग्नीट्यूड निकालना है। जो हमें वेक्टर ये दिया हुआ है इसका मैग्नीट्यूड हम निकालना चाहते हैं कि मैग्नीट्यूड कितना आने वाला है। तो यहाँ से कैसे हम निकालें, तो यहाँ से इसको सोल्व करते हैं। सोल्व करने के बाद हम मैग्नीट्यूड भी निकालते हैं। तो मैग्नीट्यूड निकालते हैं तो देखिए इक्वेशन यहाँ पर 2 और 3 दे रखी है हमें। इक्वेशन कौन कौन सी है, 2 एंड 3। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं 2 equation A x equals to क्या है, ए कोस थीटा, ये तो इक्वेशन 2 है, और 3 है A Y equals to A sine theta, ये इक्वेशन नंबर 3 हमारे पास। अब इसको रफ कर देते हैं। तो अब देखिए हमें इसका जो वेक्टर जो हमें दे रखा है ये, इसका मैग्नीट्यूड क्या आने वाला वो हम यहाँ पर निकालना चाहें तो इक्वेशन 2 और 3 का स्क्वायर कर दें और ऐड कर दें। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर आ जाएगा A x square equals to A square cos square theta, ये तो इसका हो गया, इसका करेंगे तो कितना आएगा, A Y square equals to A square sine square theta, ये आ जाएगा। अब दोनों को क्या कर दें हम, ऐड कर दें, क्या कर दें, ऐड कर दें, तो ये आएगा A X square plus A Y square, इसको स्क्वायर किया तो राइट हैंड साइड में भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा A cos square theta plus A square sine square theta, ये हमने ऐड कर दिया, यानी कि इसको इसके साथ हो गया, यानी कि इस इक्वेशन को इस इक्वेशन के साथ हमें क्या करना है, ऐड, ऐड करेंगे ये आएगा। अब आगे देखिए क्या आएगा, A X square plus A Y square equals to, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, ए स्क्वायर आ रहा है, तो क्या बच गया, cos square theta plus sine square theta. और ये तो हमें पता है एक मैथमेटिकल ऑपरेशन के according cos square theta plus sine square theta कितना होता है, वन, तो ये तो वन हो गया। तो क्या बच गया हमारे पास, A X square plus A Y square equals to A square. तो हमें ए की वैल्यू निकालनी है, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से ए इक्वल्स टू आ जाएगा under root A X square plus A Y square, ये रिजल्ट आ गया। ये क्या आ गया रिजल्ट। और ऐसा ही हमने यूनिट वेक्टर जब पढ़ा था, कौन सा वेक्टर पढ़ा था, यूनिट वेक्टर जब हमने पढ़ा था तो वहां पर भी हमने देखा था कि जब हम मैग्नीट्यूड निकालते थे तो इस फॉर्मूले से हमने क्या कहा था, इसका सीधा स्क्वायर कर देना है, इसका क्या कर देना है, स्क्वायर। यानी कि यहाँ से हम यदि मैग्नीट्यूड निकालना चाहें तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ए इक्वल्स टू अंडर रूट, क्या आ जाएगा, अंडर रूट, इसका स्क्वायर कर दो तो कितना आ जाएगा, ए एक्स स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर कर दो ए वाई स्क्वायर। तो वही तो रिजल्ट आया, इससे भी हमने किया तो वहां पर भी कहा था कि आई कैप का स्क्वायर करेंगे वन, जे कैप का स्क्वायर करेंगे वन हो जाएगा। तो यहां से भी वही रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि जो हमने वेक्टर हमें गिवन था उस वेक्टर का हमने Resolution किया और Resolution करने के बाद हमारे पास जो रिजल्ट आया, ठीक है, वेक्टर ए हमें मिल गया और उसका मैग्नीट्यूड भी हमें मिल गया। तो वेक्टर ए ये है और इसका मैग्नीट्यूड आया वो कितना आया, under root A X square plus A Y square, ये आ गया। अब मान लो डायरेक्शन पूछ रहे हो कि ये इधर कंपोनेंट दे रखा है, इधर कंपोनेंट दे रखा है, इधर ए एक्स जो हमारा है ए कोस थीटा के इक्वल, इधर आया ए साइन थीटा के इक्वल, जिसको हमने ए वाई लिखा था, क्या लिखा था, ए वाई, और ए एक्स कितना आ गया, ए कोस थीटा के इक्वल आ गया। अब हम क्या करें कि यहां पर हमें जो है कि इसका मैग्नीट्यूड हमें निकालना है, मान लो अब ये दे रखा हो और इनका रिजल्टेंट हमें निकालना हो या डायरेक्शन निकालनी हो कि एक कंपोनेंट इधर एक कंपोनेंट इधर, तो उसकी डायरेक्शन किधर होगी, यानी कि एंगल कितने एंगल पे उसका रिजल्टेंट आने वाला है। तो डायरेक्शन निकालने के लिए देखिए टेन थीटा पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, टेन थीटा। टेन थीटा हमें आना चाहिए। तो टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस।
क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ पर परपेंडिकुलर क्या है? पी एम, और पी एम को हमने क्या लिखा था? ओ एन लिखा था, और ओ एन किसके इक्वल है? ए वाई के इक्वल है। किसके इक्वल है? ए वाई के। तो यहाँ लिखा जा सकता है ए वाई अपॉन में, अपॉन में क्या जाएगा? अपॉन में ए एक्स आ जाएगा, क्योंकि बेस क्या है? ए एक्स हो गया, तो अपॉन में ए एक्स आ गया। तो यहाँ से थीटा हमें निकालना हो, क्या निकालना हो? थीटा। तो थीटा इक्वल टू आ जाएगा tan inverse A Y upon A X. तो इस फॉर्मूले से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं? इस फॉर्मूले से हम थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। और थीटा किसको बताएगा? डायरेक्शन को बताएगा। किसको बताएगा? डायरेक्शन को बताएगा। अब यहाँ पर हमें ए एक्स की वैल्यू, ए वाई की वैल्यू दे रखी है, वो हम पुट कर देंगे और थीटा यहाँ पर फाइंड आउट कर लेंगे, जिससे हमारे पास क्या आ जाएगा? उस मैग्नीट्यूड, या हम कहें कि जो वेक्टर हमें दिया हुआ उसकी डायरेक्शन कि एक्स एक्सिस के साथ में कितना एंगल है, वाई एक्सिस के साथ में कितना एंगल है, उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था Resolution of vectors का कि वेक्टर का रेजोल्यूशन कैसे किया, किया जाता है। तो अब हम नॉर्मली यदि एक क्वेश्चन करें जिससे क्लियर हो जाए हमें, मान लो हमें दिया हुआ है एक वेक्टर दिया हुआ है, ये एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई, और ये एंगल मैंने कह दिया 30 डिग्री है। कितने डिग्री है? 30 डिग्री, जो किसके साथ में बन रहा है? एक्स एक्सिस के साथ में बन रहा है। हमें फोर्स की वैल्यू दे रखी है, जैसे 5 न्यूटन, कितनी दे रखी है? 5 न्यूटन, ये वैल्यू दे रखी है, यानी कि जो फोर्स है वो दिया हुआ है कितने न्यूटन? 5 न्यूटन का कोई फोर्स है। तो हमें पूछा गया कि इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होंगे, किसके? इस वेक्टर के। इस वेक्टर को हमने लिख दिया एफ, क्या लिख दिया? एफ इक्वल्स टू हमारे पास कितना है? 5 न्यूटन। ये रिजल्टेंट हो गया। तो इधर कंपोनेंट हमें लिखना है तो क्या लिख देंगे? इधर, इधर लिख देंगे 5 कोस 30 डिग्री, और इधर क्या लिख देंगे? 5 साइन 30 डिग्री, ये आ जाएगा। ठीक है, अब कोस 30 डिग्री की वैल्यू कितनी है वो रख दो, साइन 30 की डिग्री की वैल्यू कितनी है वो रख दो। तो इधर ये तो 5 हो गया, इधर वो आ जाएगा, इधर ये आ जाएगा, जो भी मान है। तो ऐसे कंपोनेंट हमें करने पड़ते हैं किसके? Vectors के। यदि हमें रिजल्टेंट दिया हुआ हो तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? अभी हमने लिखा कि हमने लिखा ए एक्स इक्वल्स टू कितना आया हमारे पास, हमारे पास आया ए सॉरी ए कोस थीटा, और ए वाई कितना आया? ए वाई आया ए साइन थीटा। तो यहाँ से वेक्टर ए यदि मैं लिखना चाहूँ तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं, वेक्टर ए इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं? A cos theta I cap plus A sine theta J cap, ऐसा भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? तो यहाँ पर जो ए होगा वो मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करे, तो यहाँ पर ये I cap direction X axis में होगा, ये वाई एक्सिस में, इसी को तो हमने ए एक्स और ए वाई बोला है। तो यहाँ पर कंपोनेंट करने होते हैं, तो इसका मीन्स क्या है कि जो वेक्टर हमें दिया हुआ है उसके एक तो एक्स डायरेक्शन में और एक वाई डायरेक्शन में हमें क्या करना है, कंपोनेंट करना पड़ता है।
तो ये Resolution होता है vectors का। Resolution कैसे, तो याद रखना जब भी कंपोनेंट की बात आएगी, हम पढ़ेंगे इलेवेंथ में पढ़ेंगे, सीनियर में तो बहुत ज़्यादा यूज होता है इनका कि कंपोनेंट कर दिया, ऐसे फोर्स वगैरह पढ़ेंगे, वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड में पढ़ेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो चैप्टर है उसमें हम पढ़ेंगे कि फोर्स का न्यूटन जो कुलाम फोर्स है वो कैसे अप्लाई होता है। तो उसमें Resolution हम करते हैं कि रिजल्टेंट किधर आएगा, अलग अलग दे रखा हूँ। तो जब भी गॉस लॉ भी पढ़ेंगे तो वहां पर भी इसके कंपोनेंट हम यूज करेंगे, किसके, vectors के। तो कंपोनेंट जब भी किए जाते हैं वेक्टर के तो याद रखना दो ही कंपोनेंट, एक तो कॉस थीटा और एक साइन थीटा, बाकी और होते हैं उनका हमें यूज नहीं करना, हमें यूज करना है ओनली साइन थीटा और कॉस थीटा की फॉर्म में। यानी कि वेक्टर हमें दिया हुआ है उसके कंपोनेंट पूछ लिए जाएं तो क्या करना है, साइन थीटा और कॉस थीटा। ये जो एंगल था ये एंगल किसके साथ था, एक्स एक्सिस के साथ। अब एंगल वाई एक्सिस के साथ भी हो सकता है, किसके साथ हो सकता है, वाई एक्सिस के साथ भी हो सकता है। तो कंपोनेंट कैसे होंगे वो भी हमें आना चाहिए कि मान लो कि ये एक्स वाई प्लेन हमें दे रखा है, कौन सा प्लेन, एक्स वाई प्लेन हमें दे दिया, ये ओरिजिन हो गया। अब जो एंगल है वो ऐसे बना दिया, क्या बना दिया, ये दे दिया हमें ए, वेक्टर ए दे दिया, ये पॉइंट पी दे दिया हमें, वही कंडीशन दे दी, कंडीशन वही है उसी टाइप की है, लेकिन एंगल चेंज कर दिया। अब एंगल यहाँ है तो अब इधर कंपोनेंट कौन सा आएगा और इधर कंपोनेंट कौन सा आएगा। तो जैसे एंगल यहाँ अब वाई एक्सिस के साथ बनना, तो ये याद रखना जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनता है, जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनेगा या बनता है उस एक्सिस के साथ हम जो फैक्टर लेते हैं वो कोस थीटा लेते हैं। क्या लेते हैं, कोस थीटा। तो यहां पर कोस थीटा लेंगे किसका, ए का, तो इधर आ जाएगा ए कोस थीटा। और जो दूसरी साइड बच जाती है उसमें लेते हैं हम साइन थीटा फैक्टर, तो क्या आ जाएगा ए साइन थीटा। जबकि अभी हमने किया था उसमें हमने क्या किया, ये एक्स ये वाई ये ओरिजिन हमने मान लिया और हमें ये कंडीशन दे रखी थी, ये एंगल थीटा था, तो इस ये एक्स एक्सिस के साथ था तो इधर हमने लिखा, जैसे ये दिया हुआ है तो इधर हमने लिखा ए कॉस थीटा और इधर क्या लिखा ए साइन थीटा। तो जब जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनता है उस एक्सिस पे क्या ले लेते हैं, कौन सा कंपोनेंट, कॉस थीटा, और दूसरी में साइन थीटा। बस ये आपको याद रखना है, बाकी थ्योरेटिकल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। हमें कंपोनेंट करने आने चाहिए क्योंकि वेक्टर जब हम पढ़ेंगे आगे, जब हम और प्रॉब्लम सॉल्व करते जाएंगे तब हर बार हमें कंपोनेंट यूज करने आने चाहिए। कैसे यूज करते हैं, कैसे कंपोनेंट हम लेंगे, यदि ये क्लियर हो जाएगा तो जो vectors की प्रॉब्लम है वो आधी से ज़्यादा तो वैसे ही ईजी हो जाती है। बट कंडीशन क्या होती है, कंपोनेंट करने नहीं आते हमें, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसा हमें नहीं करना है, हमें याद रखना है कंपोनेंट कैसे किए जाते हैं। ये तो था टू डी में, किस में था, टू डी में। ऐसे ही थ्री डी में भी हम कर सकते हैं, किसका, वेक्टर का कंपोनेंट, जो Resolution है वो vectors का थ्री डी में भी करते हैं। तो उसके लिए क्या आता है, उसके लिए तीन डायरेक्शन हम लेते हैं।
उसमें तीन डायरेक्शन आ जाती हैं, क्योंकि थ्री डी की हम बात करें, किसकी, थ्री डी की। ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये जेड एक्सिस हो, हो गया, ये इसका ओरिजिन हो गया। हमें वेक्टर दे रखा है, मान लो ये दिया हुआ है, तो इसका सॉल्व ना करके वैसे ही मैं बता देता हूँ कि ये एंगल बन रहा है, यहाँ पर क्या बन रहा है, एक एंगल बन रहा है, तो हमें इसके कंपोनेंट करने हैं। क्या करने हैं, कंपोनेंट। तो कंपोनेंट करेंगे तो थ्री डी में क्या आएगा, थ्री डी में आ जाएगा A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. ये एक्स एक्सिस को बताएगा, ये वाई को, यानी कि इधर ये ए एक्स कंपोनेंट हो गया, ये ए वाई हो गया और ये ए जेड, ये आई कैप, ये जे कैप और ये के कैप। ठीक है, इसका डिटेल से हम अगले लेक्चर में करेंगे थ्री डी वाला, लेकिन रिजल्ट यही आएगा। अभी हमने टू डी का किया है, उससे बेस्ट एक दो प्रॉब्लम और कर लेते हैं जिससे और अच्छे से क्लियर हो जाए। ये जो थ्री डी वाला फॉर्मूला तो मैंने लिख दिया, टू डी में ओनली ये यूज होंगे, या वाई और जेड दे रखा तो ये यूज हो जाएंगे, यदि एक्स और जेड है तो ये यूज होगा, यानी कि कोई भी दो यूज होंगे। दो प्लेन हो, एक्स वाई प्लेन हो सकता है, वाई जेड हो सकता है या जेड एक्स हो सकता है, तो उसमें दो होंगे, उसके अकॉर्डिंग हमें चलना होगा। थ्री डी वाला है वो हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए और क्वेश्चन यदि हम करें तो हमें ऐसा भी तो दिया हुआ सक, दिया जा सकता है, जैसे मान लो कि ये दे दिया, ये एक्सिस, एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये इसका ओरिजिन हो गया, ये क्या हो गया, ओरिजिन हो गया इस प्रकार से, ठीक है। और हमें इस प्रकार से ये दे दिया कि ये एंगल कितना है, थीटा एंगल है, ये कितना एंगल है, थीटा। यहाँ पर कोई वेक्टर है, ये इसका कंपोनेंट बताना है। तो अब क्या करें, हमने तो अभी ये पढ़ा था इस प्रकार से, इस प्रकार से पढ़ा था कि ये एक्स है, ये वाई एक्सिस है, तो इसके कंपोनेंट किए थे, तो इस प्रकार का डायग्राम भी हो सकता है। जरूरी थोड़ी कि हमेशा ऊपर ही हो वाई एक्सिस, नीचे भी हो सकती है। तो उस कंडीशन में भी हमें क्या होना चाहिए, कंपोनेंट आना चाहिए। तो रूल वही है, रूल क्या है कि जिस एक्सिस के साथ में एंगल बनता है उधर क्या लिख देते हैं, कोस थीटा, और जिस वेक्टर का करना है उसको साथ में लिख देते हैं, तो ए कोस थीटा। दूसरी जो साइड बच गई उसको क्या लिख देते हैं, साइन थीटा, और जिस वेक्टर का करना है वो लिख देते हैं। ये सिंपल सी चीज है। ऐसा भी हो सकता है, मान लो कि हमें दिया हुआ हो इस प्रकार से, ये दे दिया, ये एंगल दे दिया, ये एंगल थीटा हो गया। अब बताइए कंपोनेंट, ये वेक्टर ए है हमारे पास, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ठीक है। तो कंपोनेंट तो यही होंगे, लेकिन इसको लिखा कैसे जाए। अब इसको कैसे लिखना है, तो इसको ऐसे लिखना है कि वेक्टर ए इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, ए एक्स आई कैप, और जो ये है ये जीरो के नीचे जा रहा है तो नेगेटिव आएगा, तो minus A Y J cap ऐसा लिखा जाएगा। ये एक्स हो गया, ये ए एक्स हो गया और ये क्या हो गया, ए वाई हो गया। इसको ऐसे लिखा जाएगा, ये लिखने का यानी कि जैसे नीचे चले गए हम तो वही कम चीज हो गई कि ये एक्स एक्सिस, ये एक्स डैश, ये वाई, ये वाई डैश, ये जीरो, ये इधर इसके जीरो के इधर पॉजिटिव, इधर नेगेटिव लेंगे, इधर पॉजिटिव और इधर नेगेटिव। तो यही तो कंडीशन है, जीरो के इधर चल रहे तो पॉजिटिव ये वाला आ गया, ये जीरो के नीचे चल रहे हैं तो वाई डैश में यानी कि नेगेटिव आ जाएगा, तो ये जे कैप नेगेटिव में आ जाएगा। ऐसे लिखेंगे। अब इसको कैसे लिखें, एंगल इसके साथ दिया हुआ है तो जिसके साथ एंगल दिया हुआ है उसको क्या लिखते हैं हम, कोस थीटा। तो ये लिख दिया हमने कोस थीटा, और जिसका करना है उसको मल्टीपल कर दो तो क्या जाएगा, ए कोस थीटा। दूसरी बच गई उसको क्या लिख दिया, ए साइन थीटा। ये जीरो हमने मान रखा है यहाँ पर ओरिजिन इसका, तो ये जीरो के इधर आ गया, ये नीचे आ गया, यानी कि इसके इधर वाली कंडीशन होकर के ये वाली कंडीशन हो गई ये, तो ये भी नेगेटिव में, ये भी नेगेटिव में, तो क्या लिखा जाएगा, इसको मान लो ए एक्स हम लिखें, ए एक्स इक्वल्स टू, और इसको लिखें हम ए वाई, तो कितना आ जाएगा, ए एक्स वेक्टर ए कितना आ जाएगा इस कंडीशन में, वेक्टर ए ये माइनस में, तो minus A X I cap minus A Y J cap ये आ जाएगा। बस ये याद रखना कि जीरो के राइट में चल रहे हैं, लेफ्ट में, कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस में चल रहे हैं, नेगेटिव एक्स एक्सिस में हम चल रहे हैं, पॉजिटिव वाई एक्सिस या नेगेटिव वाई एक्सिस, उसका हमें ध्यान रखना बस। बाकी कंपोनेंट वही है, कौन सा, एक तो कोस थीटा होगा और एक साइन थीटा होगा। ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने Resolution of vectors के बारे में स्टडी किया टू डी में। थ्री डी वाला हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, वो भी क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल सा है। फॉर्मूला उसका बताया था क्या आएगा, वही आएगा, ए वेक्टर ए इक्वल्स टू क्या आएगा, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. ये फॉर्मूला हम प्रूफ करेंगे, ठीक है, किसमें, थ्री डी में। अभी हमने जो स्टडी की वो टू डी थी जिसमें Resolution of vectors था टू डी के अंदर। फिर इससे बेस्ट प्रॉब्लम हम जैसे जैसे सोल्व करते जाएंगे, जैसे लास्ट लेक्चर आप देख सकते हैं उसमें प्रॉब्लम सोल्व करवाई थी पहले मैंने, जिससे ये चीज़ क्लियर हो जाए। वहां पर भी बताया था कि कंपोनेंट कैसे किए जाते हैं, तो वो लेक्चर देखोगे उसके बाद में ये सीखोगे तो समझ में आ जाएगा। उसमें हमने ये भी लिया था नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, इसका यूज करते हुए हमने रेजोल्यूशन करना सीखा था। आज हमने आई कैप और जे कैप हमें दे रखा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, तो उसके अकॉर्डिंग हमने करना सीखा है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.